अब बात करते हैं साइड एफेक्ट की सिलेक्टिव एंडोजन रिसेप्टर मॉडिलेटर के साइड एफेक्ट हैं बहुत सारे हैं फॉर एफेक्ट के साथ साथ इनकी यूजबिलिटी बहुत सारी है माल लीजे ऐसे भी सर्म्स आएंगे आगे चलके जो सिर्फ और सिर्फ गॉनाडोट्रॉपिन नाम के जो आपके गॉनाड्स हैं आपके जो एक्ट्वल सेक्स ग्लैंड्स हैं उनको इनिविट करेंगे आपक जो के सिर्फ सेक्शुल मोटिवेशन को बढ़ाएंगे और ऐसे भी आएंगे जो आपके स्टिमूलेट करेंगे और आपके एंड्रोजन को इनिविट करेंगे ऐसे अभी एक एक्सपरिमेंट में चल रहा है Mk.45.41 नाम का एक जो स्टिम है वो ऐसा माइस में साइन्स दिखा रहा है इन ट्राइल ट्राइल प्री क्लिनिकल ट्राइल में यूमन में क्या साइड इफक्र आएंगे किसी को नहीं पता क्यों क्योंकि यह आप अपने उपर एक्सपरिमेंट नहीं करना चाहिए क्यों क्यो लोगों ने यूज किया और यूज करने पर उनको night blindness, उनके आखों में visual loss और कई लोगों को color vision loss, ये सब loss हुए, तो उसके बाद फिर ये ban हो गए, फिर इनके उपर rules आ गए, ये आ गए, भाई साब इसको use नहीं करना, इनके खिलाफ test भी आ गया, इवन जो दूसरे हैं, जैस अगर इससे cancer भी हो जाता है, इससे carcinogenic पाया गया, कि ये molecule जो इन्होंने साम बनाया था, इससे थोड़े से high dose में lab rats को cancer होने लग गया, so you never know, you never know what you will get by using all these things, आपको पता नहीं है आपको क्या होगा आगे चलके, क्योंकि इन पर research चल रहा है, research हो सकता है, आगे चलके गडबन निकले हो सकता है, positive निकले, so अभी use करना पाप है, गलत है, एक आता है औस्टारीन, औस्टारीन MK2666, इससे भी देखा गया है, टेस् inhibit हो रहे हैं, आप उनको चाहे 4-4 week के cycle में लो, चाहे 4 week gap लो, चाहे 2-5 gram लो, चाहे 15 gram लो, आपके testosterone inhibit हो रहे है, आपकी muscle थोड़ी बहुत ग्रोथ हो रही है, थोड़ी बहुत bone growth हो रही है, लेकिन आपकी sex drive कम हो रही है, right, LGD 4033 जो है, उसका fat पे कोई effect नहीं है, fat ना तो loss होगा ना gain होगा, आपकी सिर्फ muscle muscle gain होगी, right, उस दवा से, उस पे अभी experiments चल रहा है, और एक ना एक दवा है, जिसका नाम है, SR909, जिसका नाम है, stenobolic, stenobolic जो है, उसको ऐसे बोलके बेचा जा रहा है, exercise in a pill, क्योंकि वो भी sympathetic है, आपके अंदर body में fat burning बढ़ा देगा, औ और even rats में, जिसमें injection से experiment में वो डाला गया, उनमें बिना कुछ दिन चरिया के change किये, उनके 60% तक fat loss हो गया, 60% fat loss बहुत बढ़ी बात है, बढ़ गया, है ना 60% fat loss बढ़ गया, लेकिन जब उसको ओरली दिया जाता है, जो कि जिस नाम से उन्हों बेचा जा रहा है, exercise in a pill, ओरली दिया जाएगा, तो जानवरों की बात है, human trial का पता नहीं, human trial में अगर उनको ओरली देते हैं, तो उसकी bioavailability 2% है, सिरफ 2%, यहनि कोई काम का नहीं, right, so that's the point, so बहुत सारे experiment है, जब एक बिजली का बल बनाना था, एक 10,000 बार fail हुए थे, हमारे researchers, तो आज की rate में अ किया जा रहा है, लोगों को दिया जा रहा है, इंडिया में कई लोग ये use कर रहे हैं, anabolic come use कर रहे हैं, और उल्टे सीदे drugs use कर रहे हैं, यह सोचके कि उनकी muscle building बढ़ जाएगी, जबकि उन्हों नहीं पता कि आगे चलके क्या side effect होगा, so please don't use SAMS, selective androgen receptor modulators हैं, इसके साथ कई की तरिके के और चीजें चल रही है, selective estrogen receptor molecular modulator है, selective gonadotropin receptor modulator है, selective progesterone receptor modulator, etc, etc, इस सब illegal है, यह सब आप नहीं खरीच सकते, इस सब आपको नहीं मिलने चाहिए, इस सब आपके gym owners, gym instructor जो आपको दे रहे हैं, illegally दे रहे हैं, इनको मत लीजिए, कृपया अपने शरीर के साथ मे self-experiment मत करिए, you never know how you will end up, so यह हुई बात सारी अब तक की जो जानकारी है, selective endrogen receptor modulator की, आगे कुछ जानकारी आएगी, तो आपको ज़रूर दी जाएगी, I am Dr. Paramjit, you are watching Dr. Education, thank you so much for watching, stay connected, stay healthy.